कियो? तब 2008-2009 में आप शेर्मल शेक में बलूचिस्तान को एग्रिमेंट पार्ट बना लेते हैं हम मान लेते था है कि बलूचिस्तान में हमारा इंवैलमेंट है इतनी बड़ी बड़ी हमने स्ट्रेजिक गलतियां की और जहां तक आप अफगानिस्तान की बात करते हैं आपने एक बात कही जब असी में सोविये संग ने कबजा किया अफगानिस्तान पे तो हम कहां खड़े थे अचानक हम उनके साथ खड़े थे फिर जब 90 के दशक में हुआ हम दूसी तरफ आखे खड़े हो गए जब वहां प उस समय के लिए भारत पे रहने भी दिया बाद में सुट्चर लेंड और परिश चले गए तो हमारी अफगानिस्तान के लिए नीत क्या थी ये तो बताईए ना अगर हम जहीर शाह के साथ थे तो फिर हम कम्निस रिजीम के साथ थे तो हम अमरीका के दबाओं में क्यों आ ग अब दिल पर हांत रखे कहिए वह गलत था क्या या फिर इमाददारी से कहिए कि हम से चूक हो गई थी हम उनका दर्द नहीं समझ पाए थे और हम आप जो गल्तियां किनारे वो तो कह रहे हैं हमारी सबसे बड़ी काम्याबिया रही है यह कामिया भी है पुल्वामा से लेक आपने किया क्या आपने जो क्राइम चीन पर उनी अपराधियों को बुला लिया आई एसाई को पाकिस्तान के जिसने यह अपराज में जो इस संगठीत अपराज में शामिश से मैं पूछना चाहता हूँ T.A. की बड़ी बड़ी बाते कर रहे हैं दो-तीन दिन से आपको सुदाओ सुधान्शु जी कब T.A. का नोटिफिकेशन हुआ था बताईए देश को एक जनवरी 2020 एक भी नागरिकता दी उस T.A. के कानून से आज तक आपने बताईए देश को क् क्या अर्गुमेंट ये देते हैं कि साब कोविट की मामारी तीसरे रूल नहीं बना पाए अरे किसानों के खिलाव क्रूर काले थीन कानून बना दिये और कहा आपदामे आउसरट बूड रहे हैं और इनके रूल तक स्टेम नहीं कर पा है किस कूर से कहते हैं उस कानून में लेकिन आज जब सिक्ष महां से वापस आ रहे हैं आज जब गुरु ग्रन साहब को लाई जा रहा है भेदू जी तो आपको नहीं समझ में आ रहा है कि वहां पर जो संख्यक रहे हैं उनके लिए भारत को कुछ ठोस कदम उठाने की ज़रूरत है उनको लाने का चो कदम उठाये गया है सही है तस्वीरे दिखाएगे ज़िए नहीं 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 सिटिजेंशिप एक 1955 में क्या प्रावधान नहीं से नागरिक्ता देने का क्या बात करती हैं और मैं तो प्रमाणी को आज तक भी नागरिक्ता नहीं जीजिए मैं इस बहुत में नहीं पढ़ना चाता सुदाशिपी